Morning class, myself Sarita Chauhan. Today I will teach you maths. Please let's open your books. Student maths में हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर ट्वेल्व टाइम, जिसमें हम आगे लेक्चर नंबर फाइव पढ़ेंगे आज। इसमें टॉपिक है सम मोर क्लॉक्स और कुछ घड़ियों के बारे में हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमें पढ़ा था लुक एट these clocks, जिसमें हमने आपको टाइम बताया था कब आपका ओ क्लॉक का टाइम होता है, कब आपका क्वार्टर पास्ट होता है, कब आपका हाफ पास्ट होता है और कब आपका क्वार्टर टू का टाइम होता है। तो ओ क्लॉक का मीन्स होता है जब आपका मिनट हैंड ट्वेल्व पे होता है, सिक्सटी मिनट्स होते हैं तो वो टाइम होता है ओ क्लॉक। क्वार्टर पास्ट मीन्स होता है जो आपका आवर हैंड होता है उसको बजने के बाद फिफ्टीन मिनट्स होते हैं, उसे हम कहते हैं क्वार्टर पास्ट। नेक्स्ट आपका होता है हाफ पास्ट। हाफ पास्ट का मीन्स होता है आधा टाइम बस, जो ओ क्लॉक है उसके बाद थर्टी मिनट्स तक का जो टाइम होता है उसे कहते हैं हाफ पास्ट। ओके, फिर आपका क्वार्टर टू, क्वार्टर टू का मीन्स होता है आपका जो आपका ओ क्लॉक का टाइम हो चुका है उसके बाद जिस जो टाइम होने जा रहा है आपका जो ये आवर हैंड है जिस डिजिट के क्लोज होता है उसमें फिफ्टीन मिनट्स रह जाते हैं ओ क्लॉक के लिए, उसको हम कहते हैं क्वार्टर टू। ओके, आज हम उसके आगे का पढ़ेंगे। इसमें देखिए यहाँ पे और कुछ घड़ियाँ बनी हुई हैं, जैसे इस घड़ी में आप देखें, इस क्लॉक में आप देखें, the minute hand is at nine. Minute hand हमारा कहाँ है? नाइन पर। The hour hand is close to three, और आवर हैंड हमारा कहाँ है? थ्री के पास में। The time is two forty five और क्वार्टर टू थ्री। जिस तरह से मैंने बताया था टाइम हमारा क्या है, टू ओ क्लॉक हमारा हो चुका है तो टू बज के फोर्टी फाइव मिनट्स हो गए। और दूसरी भाषा में इसका दूस-, जो टाइम है वो बताएंगे। अब यहाँ पे देखिए थ्री बजने में कितने मिनट्स रह गए हैं, फाइव टेन फिफ्टीन, तो इसे क्या कहेंगे, क्वार्टर टू थ्री। थ्री बजने में फिफ्टीन मिनट्स रह गए। जब फिफ्टीन मिनट्स रह जाते हैं नेक्स्ट आवर को कंप्लीट होने में, ओ क्लॉक होने में, तो उसे हम क्वार्टर टू कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, the minute hand is at three. Minute hand हमारा कहाँ है? थ्री पर। The hour hand is also near three.
और जो हमारा आवर हैंड है, ये छोटा वाला हैंड है, वो भी थ्री के पास में, ठीक है। The time is three fifteen और क्वार्टर पास्ट थ्री, इसे हम क्या कहेंगे? तो थ्री ओ क्लॉक तो हमारा हो चुका है, फिर थ्री ओ क्लॉक के बाद ये जो हमारा मिनट हैंड है वो हमारा थ्री पे आ गया, तो थ्री बज के फिफ्टीन मिनट्स कहेंगे और दूसरी लैंग्वेज में इसे कहेंगे, अब थ्री बज के फिफ्टीन मिनट्स होंगे, फिफ्टीन मिनट्स का टाइम क्या होता है? क्वार्टर पास्ट, तीन बजने के बाद फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं, तो क्या कहेंगे? Quarter past three. नेक्स्ट आपका the minute hand is at six, minute hand आपका कहाँ है? सिक्स पर। The hour hand is between three और फोर, आवर हैंड हमारा कहाँ है? थ्री और फोर के बीच में। The time is three thirty और हाफ पास्ट थ्री, तो इसे क्या कहेंगे? थ्री बज के कितने हो गए? Thirty minutes. Okay, five six का कितना होता है? थर्टी, तो थ्री बज के थर्टी मिनट्स हो गए हैं। और दूसरी लैंग्वेज में जब हम इसे बोलते हैं तो थ्री ओ क्लॉक हुआ था, थ्री ओ क्लॉक के बाद हमारे कितने हो गए? Thirty minutes, means half time. ये हमारा सिक्सटी मिनट्स होते हैं, सिक्सटी का हाफ कितना होता है? थर्टी। जब हमारा हाफ टाइम हो जाता है तो उसे कहते हैं हाफ पास्ट, जो जितना आवर बच रहा होता है वो, जैसे यहाँ पे थ्री बज चुके थे तो हाफ पास्ट थ्री। अब मान लीजिए फोर और फाइव के बीच में अगर ये आवर हैंड होता तो कहते हैं हाफ पास्ट फोर। ओके, तो स्टूडेंट्स पेज टर्न करेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ पर नेक्स्ट पेज पे एक्सरसाइज दी हुई है। Look at the clocks and write the time shown is the clouds below. ठीक है, यहाँ पे देखिए क्लॉक बनी हुई है और यहाँ पे टाइम देखना है, उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे इसमें फिल करना है। देखिए यहाँ पे कितना दिया है, आवर हैंड हमारा कहाँ है? The short hand is near four, short hand हमारा कहाँ है? फोर के पास में है। The long hand is at three, और लॉन्ग हैंड हमारा कहाँ है? थ्री पर है। तो कितना हो गया, फोर बजने के बाद कितने मिनट्स हो गए? फिफ्टीन। तो, तो time is four fifteen o'clock लिखेंगे four fifteen. The short hand is at two, short hand हमारा कितने पे है? टू पर। The long hand is at twelve, और लॉन्ग हमारा कहाँ है? ट्वेल्व पे। तो जब शॉर्ट हैंड किसी डिजिट पे होता है और लॉन्ग हैंड ट्वेल्व पे होता है तो उतने ही ओ क्लॉक का टाइम होता है। तो टाइम is two o'clock, कितने बजे हैं? टू।
The short hand is between eight and nine. Short hand हमारा कहाँ है? एट और नाइन के बीच में है। शॉर्ट हैंड कहाँ पे है? बिटवीन एट एंड नाइन, तो लिखेंगे eight and nine. The long hand is at, long hand हमारा कहाँ है? सिक्स पे, तो लिखेंगे सिक्स। The time is, time कितना हुआ है? एट और नाइन के बीच में, तो एट ओ क्लॉक तो हो चुका है, और सिक्स का मतलब थर्टी मिनट्स, तो एट बज के थर्टी मिनट, तो लिखेंगे एट थर्टी। नेक्स्ट देखिए, the short hand is at eleven. Short hand हमारा कहाँ है? इलेवन पर। The long hand is at twelve, और लॉन्ग हैंड हमारा कहाँ है? ट्वेल्व पर। The time is, कितने बजे हैं? शॉर्ट हैंड इलेवन पे है और लॉन्ग हैंड हमारा ट्वेल्व पे, it is eleven o'clock. The time is eleven o'clock. The short hand is at, short hand हमारा कहाँ है? वन पर है, तो लिखेंगे one. The long hand is at, long hand twelve पे है, तो लिखेंगे ट्वेल्व। The time is, कितने बजे हैं? It is one o'clock, तो यहाँ लिख देंगे one. The short hand is at eight, eight पर है, लिख देंगे एट। लॉन्ग हैंड हमारा ट्वेल्व पे है, तो long hand is at twelve. The time is, कितने बजे हैं? It is eight o'clock, तो time is eight o'clock. Okay student, यहाँ पे आपका ये लेक्चर ख़त्म होता है। I hope you enjoy my class. Have a nice day.